हेलो फ्रेंड्स, आज की class में मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं शुंग वंश के विषय में, जिसका संस्थापक था Pushyamitra shunga. याद कीजिए, मैंने पिछले class में आपको बताया था कि मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या किया था इसी Pushyamitra shunga ने, और मगध की गद्दी पर शुंग वंश की स्थापना हो गई थी एक सौ पचासी ईसा पूर्व में। ये आपने पिछली class में पढ़ा था। अब यहीं से शुंग वंश की कहानी को स्टार्ट करते हैं। शुंग वंश की कहानी अगर आप पढ़ेंगे तो सबसे पहले आपको बैकग्राउंड बता दूं कि शुंग वंश के समय में भारत जो है दो भागों में विभाजित हो गया था। एक भाग था मगध, यानी कि इधर का भारत जो मुख्य भूमि है, और दूसरा भाग है यहाँ उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में, जिसको शॉर्ट में एन डब्ल्यू एफ पी मैंने लिखा है। यहाँ एन डब्ल्यू एफ पी का फुल फॉर्म होगा उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, यानी north west frontier province. North west frontier province उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत है, जो भारत का पश्चिमी साइड में, उत्तरी साइड में सबसे अंतिम इलाका है। तो अब कहानी शुरू करते हैं। देखिए, Pushyamitra shunga, पहले बता दें आपको कि एक ब्राह्मण था, और जब मौर्य वंश की स्थापना यहाँ भारत में थी तो उस समय एक धर्म का बहुत ही ज़्यादा वर्चस्व बढ़ा था, और वो था बौद्ध धर्म। तो पूरे भारत में ही नहीं बल्कि भारत के बाहर भी देशों में बौद्ध धर्म की स्थापना सम्राट Ashok के द्वारा की गई थी। तो अब चूंकि ब्राह्मण धर्म को सब लोग कम मानते थे और बौद्ध धर्म को अधिक मानते थे, तो ये Pushyamitra shunga जो जाति से ब्राह्मण था, इसने भारत में फिर से ब्राह्मण धर्म की स्थापना करने के लिए ही मौर्यों का नाश किया और बृहद्रथ की हत्या करके स्वयं मगध का राजा बन गया। तो इसीलिए इसको शुंग वंश का संस्थापक कहते हैं कि पुष्यमित्र कौन था, शुंग वंश का संस्थापक था। ऐसे भी प्रश्न पूछता है। मैं सभी राजाओं का एक लिस्ट आपको बता दूंगा, इसी class में क्लियर हो जाएगा। अब गौर करते हैं कहानी पर। देखिए, जब Pushyamitra shunga यहाँ पे राजा बनता है तो वहां पे मैंने बताया कि आपको उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत भी एक साम्राज्य बनता है और इन दोनों की कहानी एक साथ चलती है। जरा गौर करेंगे। Pushyamitra shunga एक ऐसा शासक था जिसके दरबार में एक महर्षि रहा करते थे और उस महर्षि का नाम था महर्षि पतंजलि। आप सभी लोग महर्षि पतंजलि का नाम भली भांति सुने होंगे। महर्षि पतंजलि ने योग सूत्रम नामक ग्रंथ लिखा और योग, जो भारत योग का जननी कहा जाता है, वो पुस्तक इन्होंने ही लिखा है और पूरी दुनिया को योग के बारे में बताने का कार्य किया है। अब महर्षि पतंजलि के द्वारा ग्रंथ जो लिखा गया उसका नाम है योग सूत्रम। यहाँ मैं लिख दे रहा हूं, इसमें योगा से रिलेटेड सारी बातों का डिस्कस किया गया है। और पाणिनि ने एक लिखा था अष्टाध्यायी, उस अष्टाध्यायी पर भी इन्होंने टिप्पणी किया था, यानी टीका किया था। तो पतंजलि किसके दरबार में रहते थे, यही ऑप्शन आएगा, तो Pushyamitra shunga के दरबार में रहते थे। जब Pushyamitra shunga राजा बना तो इसने अपने दरबार में या अपने शासन में दो अश्वमेघ यज्ञ करवाए।
दो अश्वमेघ यज्ञ करवाए और ये दोनों अश्वमेघ यज्ञ पतंजलि की मदद से किया गया। वास्तव में पतंजलि भी एक ब्राह्मण थे और ये भारतवर्ष में फिर से ब्राह्मण धर्म और संस्कृत का पुनरुत्थान करना चाहते थे। तो इस तरह से शुंग वंश के शासक पुष्यमित्र शुंग और महर्षि पतंजलि दोनों एक साथ रहा करते थे। तो दो अश्वमेघ कराने का क्रेडिट किसको जाता है? पुष्यमित्र शुंग को जाता है। अब एक बात मैं आपको बताऊं, चूंकि मगध के साम्राज्य में बुद्ध धर्म के लोग थे तो बहुत सारे लोग जब इस इस पर शुंग वंश की स्थापना हो गई तो शुंगों से प्रसन्न नहीं हुए और वो अपना घर परिवार राज्य छोड़कर जाकर भारत के इस भाग में बस गए जिसको हम उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत कह रहे हैं। तो इस जगह पे जो बौद्ध धर्म के लोग जाकर बस गए वो लोग मगध में शुंग वंश से प्रसन्न नहीं थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी लोग चले गए, कुछ बौद्ध धर्म के लोग यहाँ पे रुक गए। अब यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश के एक रायसेन जिले में सम्राट अशोक जो मौर्य वंश के थे उन्होंने एक सांची का स्तूप निर्मित कराया था। तो वो सांची का स्तूप जो निर्मित कराया था, यहाँ पर शुंग वंश के शासक पुष्यमित्र शुंग ने उसके चारों ओर, सांची के स्तूप के चारों ओर लकड़ी से जो बना दीवाल था उसको हटाकर पत्थर से निर्मित करवाया। तात्पर्य यह है कि वह चाहता था कि इस सांची के स्तूप जैसे धरोहर को कोई बाहरी आक्रमणकारी क्षति न पहुंचाए, इसके लिए सांची के स्तूप के चार दीवारी को लकड़ी के स्थान पर पत्थर से मरम्मत करवाता है। कौन करवाता है? ये पुष्यमित्र शुंग करवाता है। तो यहाँ पे उसकी ये एक बुद्ध धर्म से लगाव देखी जा सकती है। दूसरे पक्ष में इसी पुष्यमित्र शुंग ने यह अनाउंस किया, यह ऐलान किया अपने राज्य में कि जो भी किसी बौद्ध भिक्षु का सर काट कर लाएगा उसको 25 दिनार का इनाम दिया जाएगा, यानी स्वर्ण मुद्रा दी जाएगी। तो अब आप यह जो दोनों कथन है इसको ध्यान में रखिए कि एक तरफ वह सांची के स्तूप का बढ़िया से निर्माण कराता है जो बुद्ध धर्म का प्रतीक है, और दूसरी तरफ वो बुद्ध लोगों का यानी बुद्ध धर्म के अनुयायियों का सर काट के लाने पर 25 दिनार के इनाम की घोषणा करता है। तो अब मन यह पूछेगा कि वास्तव में यह किस प्रकृति का राजा था, यह बौद्धों से प्रेम करता था अथवा नफरत? तो डियर स्टूडेंट, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूं कि इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज कि यह था तो ब्राह्मण, लेकिन यह बौद्धों से नफरत नहीं करता था, क्योंकि अगर यह बौद्धों से नफरत करता तो सांची के स्तूप का मरम्मत नहीं करवाता। फिर प्रश्न ये होगा तो उसने सर काटने की बात क्यों की? अब कहानी आगे बढ़ाता हूं। देखिए, Pushyamitra shunga ने उन्हीं बौद्ध भिक्षुओं के सर काटने की बात की जो एनडब्ल्यूएफपी में जाकर के बस गए थे, और वो भी एनडब्ल्यूएफपी में जाकर बसना उनका गुनाह नहीं था। इनका गुनाह सिर्फ इतना था कि इन लोगों ने बाहर के आक्रमणकारियों को भारत में प्रवेश करने का मौका दिया। अर्थात उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में बसे बौद्ध भिक्षुओं ने कुछ बाहरी शासकों को आमंत्रित किया कि वो मगध के शासक से बदला ले सकें और यहाँ से उनका नाश हो सके। जब इस बात की सूचना Pushyamitra shunga को लगती है कि उत्तर पश्चिम में बसे बौद्ध भिक्षु बाहरी आक्रमणकारियों को आमंत्रित कर रहे हैं, तो यह बात उसको कतई बर्दाश्त नहीं हुई और इस तरह से उसने यह घोषणा किया कि जो उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के बौद्ध भिक्षुओं का सर काट के लाएगा उसे 25 दिनार का इनाम दिया जाएगा। तो यह बात यहाँ पे क्या है पॉइंट वाली कि ये उन बौद्ध भिक्षुओं का सर काटने की बात किया था जो इस ओर जाकर बसे थे, न कि इन बौद्ध भिक्षुओं का बात किया जो मगध में बसे थे। तो इस तरह से कहा जा सकता है कि शुंग वंश का शासक Pushyamitra shunga वह बौद्ध धर्म से नफरत नहीं करता था, परंतु उन व्यक्तियों से नफरत करता था जो बाहरी आक्रमणकारियों को भारत में आमंत्रित कर रहे थे लड़ने के लिए। अब जैसे यहाँ एनडब्ल्यूएफपी की बात करें तो यहाँ पे बसे हुए जो बौद्ध भिक्षु थे, इन लोगों ने बाहर से चार शासकों को आमंत्रित किया, जिनका वर्णन मैं यहाँ पर अभी नहीं करूंगा, लेकिन नाम आपको बता दे रहा हूं। पहला था इंडो ग्रीक। पहले नंबर पे इंडो ग्रीक बाहरी शासकों को इन लोगों ने आमंत्रित किया। दूसरे नंबर पे शक शासक आए। तीसरे नंबर पे पहलव आए और चौथे नंबर पे कुषाण वंश आया। तो इस प्रकार से उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में ये चार शासक या ये चार वंश बाहर से आए थे जो इन बौद्ध भिक्षुओं ने आमंत्रित किए थे, ऐसा कहा जाता है। तो इनकी कहानी मैं आपको नेक्स्ट class में दूंगा, अभी केवल Pushyamitra shunga के विषय में। तो Pushyamitra shunga के बारे में ये जो आपको कहानी बताई गई ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है। सांची के स्तूप का उसने जो चहार दीवारी था उसका लकड़ी के स्थान पर पत्थर से मरम्मत करवाया था। और Pushyamitra shunga ने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे अपने जीवन काल में। इसके बाद Pushyamitra shunga के बाद जो अगला राजा था उसका नाम था अग्निमित्र। ये अगला शासक हुआ जिसके बारे में इतिहास में बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है। इसके बाद अगला राजा हुआ वसुमित्र इसके बाद अगला राजा हुआ भागभद्र और इसके बाद अंतिम राजा हुआ देवभूति। ये देवभूति शुंग वंश का अंतिम राजा था, अंतिम शासक। इस पे आते हैं। देखिए, अग्निमित्र के बारे में बहुत ज्यादा जानकारी इतिहास में नहीं है, वसुमित्र के बारे में भी नहीं है, लेकिन भागभद्र के बारे में मैं आपको एक जानकारी देता हूं। देखिए, भागभद्र जब मगध का शासक हुआ करता था तो ग्रीक एक शासक था, ग्रीक देश का एक शासक था, उसका नाम था एंटियोल किट्स। एंटियोल किट्स एंटियोल किट्स ने अपना एक दूत भागभद्र नामक शासक के दरबार में भेजा था और उस दूत का नाम था हेलियोडोरस। हेलियोडोरस। तो हेलियोडोरस जब भागभद्र के शासनकाल में भारत आता है तो इसने विदिशा में, विदिशा नामक स्थान पर जो बेस नगर एग्जैक्ट लोकेशन है, विदिशा नामक स्थान पर बेस नगर में इसने एक गरुड़ स्तंभ की रचना की, गरुड़ स्तंभ की रचना की। और गरुड़ स्तंभ की रचना का तात्पर्य यह है कि ये भगवान विष्णु का सवारी होता है, इसलिए यह कहा गया कि जो ये पुष्यमित्र से लेकर देवभूति तक शासक थे, उसमें भागभद्र के समय में जब ये शासक आया तो उसने गरुड़ स्तंभ जब निर्मित कराया, इससे यह सिद्ध होता है कि पुष्यमित्र शुंग तथा उसके सभी वंशज के लोग वैष्णव धर्म के थे, यानी भागवत धर्म के थे। तो गरुड़ स्तंभ जो है यह निर्मित किया गया है विदिशा के बेस नगर में, ये करवाया गया हेलियोडोरस के द्वारा। और ये हेलियोडोरस एंटियोल किट्स के द्वारा भेजा गया एक दूत था और एंटियोल किट्स जो है एक यूनानी शासक था, ग्रीक शासक था, इसको यवन शासक भी कहते हैं। तो इस प्रकार से भागभद्र के समय में ये कहानी सिर्फ आपको मिलेगी इतिहास में। और उसके बाद अंतिम राजा इसका होगा देवभूति। देवभूति की हत्या करता है वसुदेव नाम का एक व्यक्ति जो इसके ही पुरोहित थे, और वसुदेव ने इसकी हत्या कर दी। तो देवभूति यानी कि आप देखिए शुंग वंश का विनाश हो गया और मगध पर कण्व वंश की स्थापना हो गई। कण्व वंश की स्थापना हो गई मगध पर, यानी कि केवल इतना ही शुंगों का इतिहास है। कण्व वंश बहुत संक्षेप में है। कण्व वंश का आपने देखा संस्थापक वसुदेव हैं। इनके अन्य संस्था, इनके अन्य राजाओं में एक राजा आएगा भूमि मित्र।
भूमि मित्र और अंतिम राजा आएगा सुशर्मन। ये सुशर्मन अंतिम शासक होगा कण्व वंश का। तो कण्व वंश का इतिहास बहुत ज्यादा नहीं है। भूमि मित्र के बारे में कुछ बातें मैं आपसे डिस्कस करूंगा जब मैं आपको कुषाण वंश के विषय में बताऊंगा। भूमि मित्र पर कुषाणों के शासक कनिष्क ने युद्ध किया था, तो ये आपको मैं अगले class में बताऊंगा। अभी शुंग वंश के बारे में केवल इतनी ही बातें इंपॉर्टेंट है, अगर इतना आपने समझ लिया तो परीक्षा में आने वाले प्रश्नों को आप भली-भांति कर पाएंगे। तो आज के class में Dear friends इतना ही, हम फिर अगली class में मिलेंगे तो आपको इंडो ग्रीक शक पहलव और कुषाण के विषय में पढ़ाएंगे। Thank you.